हेलो फ्रेंड्स, होपफुली आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो, यहाँ पे एक एग्जांपल मैंने लिया है homogeneous system of linear equations पे। क्या है, सिंपली क्वेश्चन है, सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस या solve the following system of linear equation. तो क्या करना होगा, यहाँ से सीधी सी बात है, मैंने आपको बोला था ना कि कोफिशिएंट मैट्रिक्स का रैंक निकालना है, ठीक है ना। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे given system, given system in matrix form, matrix form क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ से one two three three four four seven ten twelve, ठीक है ना, दिस, और यहाँ पे X Y Z and this is equal to zero zero zero, ठीक है ना। ये मैट्रिक्स फॉर्म में मैंने लिखा। तो यहाँ से क्या करना है, कोफिशिएंट मैट्रिक्स का रैंक निकालना है। तो नाउ कोफिशिएंट मैट्रिक्स आप लिख लीजिए, कोफिशिएंट मैट्रिक्स ऊपर है आपका one two three three four four seven ten twelve, please check करिए, ठीक है। ये हो गया आपका कोफिशिएंट मैट्रिक्स। अब मुझे इसका रैंक निकालना है, तो मैं करूंगा क्या, इक्लन फॉर्म में बदलेंगे। इक्लन फॉर्म में तो मैट्रिक्स है नहीं, यहाँ पे कोई जीरो नहीं, तो यहाँ पे कम से कम वन जीरो और यहाँ पे कम से कम टू जीरो चाहिए। इक्लन फॉर्म में बदलना हम बहुत आराम से सीखे थे, कई एग्जाम्पल्स भी किए थे। तो इस आर वन के हेल्प से यहाँ पे जीरो और यहाँ पे कम से कम ये एक एक जीरो तो कर ही लेंगे। तो क्या करेंगे, आर टू को मैं चेंज करूँगा, चेक करिएगा, R two minus three R one, ठीक है ना। और आर थ्री को आप चेंज करेंगे, R three minus seven R one, please check करिएगा, ठीक। तो यहाँ से क्या होगा, जो मेरा मैट्रिक्स आएगी करेस्पॉन्डिंग, ये क्या हो जाएगा, वन टू थ्री, इसको रहने दीजिए। थ्री से मल्टीप्लाई करके सेपरेट कर रहे हैं ना, तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री, सेपरेट करेंगे जीरो, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा सिक्स, फोर में से सेपरेट करेंगे माइनस टू, प्लीज चेक करिएगा। यहाँ पे थ्री से करेंगे थ्री थ्री जा नाइन, सेपरेट करेंगे माइनस फाइव, प्लीज कैलकुलेशन को चेक करते चलिएगा। सेवन से मल्टीप्लाई करके सेपरेट करेंगे, सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टीन, इसमें से सेपरेट करेंगे माइनस फोर, प्लीज चेक करिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे सेवन से करेंगे ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में से ट्वेल्व को सेपरेट करेंगे नाइन आता है क्या, प्लीज चेक करिएगा, तो माइनस नाइन।
अब ध्यान दीजिए, क्या ये इक्लन फॉर्म में है? नहीं, कोई जीरो नहीं, वन जीरो, यहाँ पे टू जीरो चाहिए। अब मैं are to के हेल्प से इसको कम से कम जीरो करूँ, तो क्या करूँगा, टू से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे आर थ्री को जो चेंज करेंगे, R three minus two R two, तो क्या हो जाएगा, प्लीज चेक करिए। ये है one two three, zero minus two five. Two से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू टू जा फोर, ये जीरो, टू से करेंगे माइनस टेन, सब्ट्रैक्ट करेंगे वन। ये देखिए फाइनल इक्विवेलेंट फॉर्म में आ गया ना। अब यहाँ से मैं रैंक निकाल सकता हूँ, तो यहाँ लिख दीजिए which is, which is in echelon form, in echelon form. और अगर ये इक्विवेलेंट फॉर्म में आ गया तो यहाँ से रैंक क्या हो जाएगी, तो रैंक ऑफ ए कितने नॉन जीरो रोज हैं, तो वन टू और थ्री। यहाँ पे देखिए थ्री नॉन जीरो रोज है और यही मेरा क्या है, नंबर ऑफ अननोन्स के इक्वल आ गया ना, नंबर ऑफ अननोन्स, ना, नंबर ऑफ अननोन्स के इक्वल है। देखिए एक्स वाई जेड यहाँ पे थ्री अननोन्स है, तो नंबर ऑफ अननोन्स के इक्वल है, तो that means this. अब यहाँ से ध्यान दीजिएगा, अगर रैंक नंबर ऑफ अननोन्स के इक्वल होता है तो सिस्टम के पास केवल और केवल ट्रिवियल, मतलब केवल जीरो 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 ही सॉल्यूशंस होंगे। मैं समझा पाया कि नहीं? सो, यहाँ पे क्या लिखेंगे, this will imply given system, given system has, has only trivial solution. क्या? ट्रिवियल सॉल्यूशन। ट्रिवियल सॉल्यूशन मतलब that is x की वैल्यू, y की वैल्यू और z की वैल्यू, ये सब के सब क्या होंगे, जीरो। मैं समझा पाया कि नहीं, प्लीज बोलिएगा। तो ये एक एग्जाम्पल <clears throat> हो गया जहां पे सिस्टम के पास केवल और केवल ट्रिवियल सॉल्यूशन है। अब अगला एग्जाम्पल जो हम लेंगे वहां पे ऐसा लेंगे कि इस सिस्टम के पास नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन हो, ठीक है ना, नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन हो। तो नेक्स्ट वीडियो में आ, हम जो मिलेंगे जहां पे हम करेंगे नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन का केस। उस केस में क्या आएगा, रैंक नंबर ऑफ अननोन से छोटा हो जाएगा, ठीक है ना, प्लीज चेक करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। Thank you, thank you so much for watching my videos friends.